Hello everyone, कई बार क्या होता है, प्रेपरेशन करते हुए ये समझ नहीं आता क्या हम सही ट्रैक पे हैं, या प्रेपरेशन करते हुए ये समझ नहीं आता क्या हमने जो ऑप्शन चूज किया ये सही था या गलत था। पर ये पर्टिकुलर वीडियो आपको बहुत ही इंसाइट देगा कि हमें जब भी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, चाहे वो किसी भी तरह की कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस की है, और इन पर्टिकुलर अगर हम Judiciary की बात करते हैं, आपको बहुत इंपॉर्टेंट इंसाइट मिलेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो से कि हमें क्या क्या चीज़ों का ध्यान रखना है और किन चीज़ों से हमारा जो सक्सेस रेशो है वो बढ़ सकता है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। मैं Gagandeep Singh studease dot in से आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं, that is five tips regarding the civil judge exam preparation twenty twenty two and twenty three. और वीडियो स्टार्ट करने के पहले आपको बताना चाहूंगा कि Studease की तरफ से ऑलरेडी मॉक टेस्ट फ्लोट कर दिए गए हैं। जैसा कि आप जानते हैं उत्तराखंड का एग्जामिनेशन आने वाला है। लाइकवाइज एम पी का ऑलरेडी एक टेस्ट सीरीज चल रहा था। अगर आप चाहते हैं कि आपको नए स्केड्यूल के अकॉर्डिंगली टेस्ट अटेम्प्ट करने हैं, आप उसके रिगार्डिंग भी ज्वाइन कर सकते हैं। description Box में आपको जल्द ही लिंक प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, आप उनको क्लिक करके ऐप तक पहुंच सकते हैं। चलिए दोस्तों मेन पॉइंट्स की तरफ बढ़ते हैं। Number one, that is what? Clear thought. Clear thought का मतलब क्या हुआ कि हमें जो भी प्लानिंग करनी है उसके रिगार्डिंग कुछ चीजों का ध्यान रखना है। नंबर वन, क्या मैं वो लॉ करते हुए कर रहा हूं, कॉलेज डेज में प्रिपरेशन स्टार्ट हुआ, या फिर मेरा एम क्या है, या फिर कुछ टाइम लीजिए किस चीज का, to jump to a decision. मेरे को अगर ये चीज करनी है तो क्यों करनी है। Don't follow the masses. अभी हम इन पॉइंट्स को समझते हैं, इनका इंपैक्ट क्या होता है। Any estimate will heavily depend on the person's very own decision. मैं बार बार ओन डिसीजन या फिर stick to it, plan wisely, ऐसा क्यों बोल रहा हूं दोस्तों? कई बार क्या होता है, हम कुछ ऐसा ऑप्शन या रूट चूज कर लेते हैं कि हमारे दोस्त ने चूज किया, बट अगर आप लॉ के स्टूडेंट हैं, लॉ एस्पिरेंट हैं, ऑप्शंस बहुत हैं। चाहे मैं सरकारी वकील की बात करूं, चाहे मैं सिविल जज एग्जामिनेशन की बात करूं, चाहे आफ्टर ईयर्स ऑफ प्रैक्टिस आप अगर हायर Judiciary में जाना चाहते हैं, वो भी एक तरह का ऑप्शन अवेलेबल है। बट हमें पहले ही डिसाइड करना है, मैं जो भी पर्टिकुलर पॉइंट ऑप्ट कर रहा हूं उसके लिए मेरे को क्यों करना है, क्या उसमें मेरी सेटिस्फेक्शन है या नहीं है। उससे दो बेनिफिट होंगे। नंबर वन, पढ़ाई में आपका मन लगा रहेगा because you have opted that particular thing.
नंबर टू, आप लगन से, मेहनत से जो भी आपका फाइनल गोल है आप उसको क्लियर कर पाओगे। अब देखिए यहां पे क्या होता है, कई बार कुछ एग्जामिनेशंस में सिलेबस का अंतर रहता है। अगर आप एक चीज को स्टिक करते हैं तो वो डेफिनेटिव जो प्रिपरेशन होती है, जो आपका डिफाइंड वे होता है स्टडी का, करिकुलम को लेके, सिलेबस को लेके, तो अल्टीमेटली सक्सेस रेशो बढ़ जाती है जब आप उसके लिए प्रिपरेशन करते हैं। कहने का मतलब जितने ही ऑप्शंस आप ज्यादा ओपन रखेंगे उतने चांसेस हैं कि सिलेबस वेरी करेगा, उतने चांसेस हैं कि मास्टरी थोड़ी कम होगी। तो अपनी जो ऑप्शंस हैं उनको थोड़ा आप कंसाइज कर लीजिए कि मेरे को ये पर्टिकुलर एग्जामिनेशन के लिए फोकस करना है, तो उतना ही एक्सपर्टीज आएगी सिलेबस को लेके, कंटेंट को लेके, और आपका एम बहुत जल्दी क्लियर होगा। आप अल्टीमेटली एग्जामिनेशन या जो भी आपका एम है आप वहां तक पहुंच पाएंगे। नेक्स्ट पर्टिकुलर पॉइंट पे बढ़ते हैं जो आपको एक बहुत प्यारा इंसाइट देगा प्रिपरेशन के regarding, that is exam syllabus. यहां पे मैं बताता हूं, never rush in a hurry, number one, और दूसरा प्रॉपर टाइम के लिए वेट कीजिए, don't hesitate to ask questions. ऐसा क्यों? देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है, स्टूडेंट्स का क्वेरी ये आता है कि सर हमें एक स्टेट के लिए अपीयर होना चाहिए या दो के लिए या तीन के लिए। तो यहां पे चीज को समझिए, जब हम नेटिव स्टेट की बात करते हैं, हर स्टूडेंट की, हर एस्पिरेंट का उसका सबसे पहला ऑप्शन ये होता है कि सर हम जहां से बिलोंग करते हैं वहां पे सिलेक्शन हो जाए। बट मान के चलिए आप उस स्टेट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं बट वहां का वैकेंसी अभी नहीं निकल रहा। Like example for twenty twenty two is Punjab, वहां का नोटिफिकेशन अभी नहीं आ रहा, बट आपके लिए डिफरेंट ऑप्शंस अभी अवेलेबल हैं। जब तक आपके नेटिव स्टेट का जो पर्टिकुलर एग्जामिनेशन नहीं आता, नोटिफिकेशन नहीं आता, at least you can prepare for other states. वहां पे क्या होगा, आपका सेवेंटी एटी परसेंट सिलेबस जो कॉमन होगा उसको रिवाइज कर पाएंगे और अल्टीमेटली जब आपके पर्टिकुलर स्टेट का नोटिफिकेशन आएगा काफी हद तक सिलेबस आपका गो थ्रू हो चुका होगा। आपको फिर गिना चुना पार्ट कवर करना है, अल्टीमेटली रिवीजन ज्यादा होगी, सक्सेस रेशियो बढ़ जाएगा, आप आराम से एग्जामिनेशन निकाल पाएंगे। अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगला पॉइंट क्या है, it is regarding the use of keywords. देखिए कीवर्ड्स किस में हेल्प करते हैं? कीवर्ड्स हमें दोनों एग्जामिनेशन में हेल्प करते हैं, चाहे आप प्री की बात करो चाहे आप मेंस की बात करो। कीवर्ड्स हो गया वो पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट पर्टिकुलर पॉइंट्स या वर्ड्स जो पूरे के पूरे जो ऑफेंस है या सेक्शन है या लॉ का जो पॉइंटर है उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज कौन सी है। अगर आपको उस पर्टिकुलर सेक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स आप पकड़ लेते हो, या अगर हम मेंस की भी बात करें, कई बार कीवर्ड्स के रिगार्डिंग शॉर्ट नोट्स आ जाते हैं। That is what कब से करना है, आपको लॉ स्कूल के दौरान ही करना है। जितना भी इंपॉर्टेंट एरिया है उसको अच्छे से मार्क करते रहिए और इन बिटवीन जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है उसको डिफरेंट किसी और कलर पेन से मार्क कीजिए। इससे क्या होगा, पूरे के पूरे सिलेबस में आपके कुछ गिने चुना कंटेंट आपके हाथ में होगा जिसको आप बिल्कुल भी नहीं छोड़ सकते और जहां से major part of the paper cover कर लिया जाता है।
तो एटलीस्ट आपको वो पार्ट तो बिल्कुल भी नहीं छोड़ना। That means this will help you for the examination. How it works, देखिए दोस्तों, कई बार क्या होता है, जब हम ब्लैक एंड व्हाइट पेज की बात करते हैं, हमें वो काला अक्षर जो ये व्हाइट पेजेस पे दिया हुआ है याद नहीं रहता, बट पूरे के पूरे पेज पे जब हम चीजों को एक कलर्ड वे से मार्किंग लगा लेते हैं तो याद रहने के चांसेस बढ़ जाते हैं कि हाँ, उस पर्टिकुलर पेज पे मेरी किताब में ये पर्टिकुलर वर्ड मैंने ऐसे ऐसे मार्क किया था, तो एग्जामिनेशन में अगर क्वेश्चन आता है there are more chances कि आप उसको करेक्ट कर देंगे। उसके बाद colour technique does matter. That means different किताबों के लिए you can use different pens, के इस किताब में इस पर्टिकुलर पॉइंट के रिगार्डिंग मैंने ये चीजें मार्क कर ली, तो आप जब जब वो चीजें रिवाइज करोगे वो कलर आपको एकदम से क्लिक करेगा और आप there are more chances कि आप उन चीजों को रिकॉल करना इजी रहेगा आपके लिए, राइट। माइंड मैप या स्टोरीज, दोस्तों ये भी एक बहुत बढ़िया टेक्निक है, ठीक है। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूं, अगर आपको एविडेंस के चैप्टर्स याद करने हैं, Professor Om De B V is smart, just check it out. In keyword से आपके पूरे के पूरे चैप्टर्स याद हो जाएंगे as far as Evidence Act is concerned. तो ऐसे जो स्मार्ट प्लान्स या मैप्स या स्टोरीज बनाइए जो आपको हेल्प करें आपके पूरे का पूरा सिलेबस एक आराम से तरीके से याद करने का, रिवाइज करने का और रिकॉल करने का, और अल्टीमेटली पेपर आप निकाल पाएंगे, राइट। आगे बढ़ते हैं। Prepare an outline for each of your classes. मतलब अगर आप लॉ स्टूडेंट हैं या आप किसी भी तरह की क्लासेस अटेंड कर रहे हैं तो होना क्या चाहिए, एक सिस्टमेटिक प्लान्ड वे से अपना कंटेंट को लेके चलिए। क्योंकि दोस्तों एग्जामिनेशन में क्या होता है, अगर मैं बोलूं कि इतनी बड़ी बड़ी किताबों में से आपको हर चीज याद रहेगी, नहीं, बट अगर आप प्लान्ड वे से अपने नोट्स बना लेते हैं, चीजों को हाईलाइट कर लेते हैं, बेयर एक्ट पे वर्क करते हैं, बेयर एक्ट के इंडेक्स पे वर्क करते हैं, तो अल्टीमेटली ये गिनी चुनी चीजें ही आपके सिलेबस को कंसाइज कर देंगी और अल्टीमेटली एग्जामिनेशन जो है it is what आपको उन की एरियाज में मास्टरी दिला देगा, ताकि आप एग्जामिनेशन में उन चीजों को मार्क कर पाए, समझ पाए और आंसर कर पाए। आगे बढ़ते हैं। Outlines prepared by more senior students और commercial outlines are not acceptable substitutes. मतलब मेहनत आपने नहीं की, किसी और की मेहनत पे आप वर्क कर रहे हैं, उन्होंने आपको एक काम बना के दे दिया, अब आपको सिर्फ रट्टाफाई करना है। नहीं, जब आप बहुत ज्यादा कंटेंट पढ़ते हैं वो बढ़ाता है आपकी अंडरस्टैंडिंग। जब उसको शॉर्ट फॉर्म में लिख लेते हैं अपने हाथों से तो बेसिकली आप बार बार रिकॉल कर पाते हैं कि हाँ मैंने जो ये शॉर्ट फॉर्म लिखा, बट बेसिकली इसका जो पूरे का पूरा बड़ा मैटर था उसका एसेंस ये था। That means जब खुद मेहनत की जाए चीजें याद रहेंगी, रिकॉल करना इजी रहेगा। You should not go for substitutes, जो दूसरों के नोट्स या दूसरों की किताबी, दूसरों की मार्किंग्स, उन पे रिलाय मत कीजिए, अपना काम खुद कीजिए, आपको ये चीजें ज्यादा हेल्प करेंगी।
Not all professors teach a subject in the same way. That means अगर कुछ एरिया स्किप कर भी दिया जाता है, you have very good books जहां से आप कंटेंट को रीड करके you can come up with the gist जो आपको एग्जामिनेशन में या मेंस में उन चीजों को इलेबोरेट करने में आसानी रहेगी। The only way to get an outline tailored to your course is to make it yourself. बार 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 वही चीज आ रही है, जितना भी कंटेंट है, जितना भी आउटलाइन है, खुद अपनी मेहनत से बनाइए। ये चीजें रिकॉल करने में, और एक और फैक्ट है, जब हम ये चीजों पे वर्क करते हैं, खुद से चीजों को बनाते हैं, तो चीजें जल्दी याद होती हैं एज कंपेयर टू किसी और के बनाए के, जो किसी और का बनाया हुआ खाना है उस पर डिपेंडेंसी बनाना, राइट। अब आगे बढ़ते हैं। Pick whatever schedule works best for you and stick to it. That means कोई ना कोई स्केड्यूल होना चाहिए, कब से लेके कब तक आप कौन सी चीज कवर करोगे। अब देखिए, मान के चलो कोई एग्जामिनेशन है, पैंतालीस डेज आपके पास पेंडिंग है, कब कौन सी इंपॉर्टेंट चीजें कवर करनी है और माइनर एक्ट्स को कैसे कवर करना है, प्रॉपर एक फ्लो चार्ट बनाइए जो चीजें आप इजीली कवर कर पाओ एग्जामिनेशन डे के आसपास। आगे बढ़ते हैं। Minimise your stress. कुछ ऐसी चीजें जिन पे हम नहीं ध्यान देते, वो क्या होता है, कंटेंट आते हुए भी पेपर में परेशानी होती है क्योंकि हम स्ट्रेस लेवल इतना बढ़ा देते हैं। और जो कैंडिडेट नंबर टू है, हमारा कॉम्पिटिटर है, या हम बोल सकते हैं हमारा जो कलीग है जो ऑब्वियसली एग्जामिनेशन में कंपीट कर रहा है, उसका स्ट्रेस लेवल कम है, चाहे कंटेंट कम आता है। बट इससे क्या होता है, इससे होता है कि जिसका स्ट्रेस लेवल जीरो है या बहुत कम है, वो अच्छा परफॉर्म कर पाता है एग्जामिनेशन में। That means आपको स्ट्रेस लेवल्स पे कंट्रोल रखना है ताकि ये चीजें आपके एग्जामिनेशन में इंपैक्ट ना डालें और जितने भी अपकमिंग एग्जामिनेशन है आप उन चीजों में एक्सेल कर पाएं। और दोस्तों एक बहुत प्यारी चीज है, जब भी हम किसी चीज के बारे में सोच लेते हैं कि मेरे को ये चीजें करनी है तो वो हो भी जाती है। अगर हम खुद पे डाउट करते हैं तो अगर होनी भी हो तो वो चीज नहीं हो पाती। इस चीज पे बहुत आप ध्यान से सोचिए और यही चीजें, एवरीवन is intelligent, आप भी एग्जामिनेशन क्रैक कर सकते हो, बट हाँ थोड़ी सी प्लानिंग और थोड़ा सा इन चीजों का तड़का आपके एग्जामिनेशन या आपका जो बेसिकली ड्रीम है उसको अचीव करने में हेल्प करेगा। दोस्तों एक चीज याद रखना, this part, believe in yourself. That means आप जो भी करते हो पहले चीजों को एनालाइज करो कि हाँ मेरे को ये चीज करनी है, अगर करनी है तो करनी ही है। Believe in yourself, ये आपको प्रिपरेशन लेवल यहां से काफी ऊपर उठा देगी।
और यही चीजें सिर्फ कई बार क्या होता है, सिर्फ कंटेंट काम नहीं आता, बट ये छोटे छोटे जो बूस्टर्स होते हैं ना, ये हमें हमारे जो सक्सेस या ड्रीम होती है वहां तक ले जाता है। तो दोस्तों ऐसे और वीडियोस के साथ हम आते रहेंगे ताकि आपको आपकी प्रिपरेशन में हेल्प मिलती रहे और आप जल्द ही अपना एग्जामिनेशन क्रैक कर पाएं। Thanks a lot for watching this video. अगर आप नए व्यूअर हैं, आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि जब भी हम नया वीडियो पोस्ट करेंगे आप तक वो वीडियो जल्द ही पहुंच पाए। Thanks a lot for watching this video.